आज हम बैगन की उनिक रिष्पी बनाएंगे इसके लिए गुलगुल बैगन को काटे हैं गरांटी है बैगन की रिष्पी आपने नहीं खाए हैं इसके लिए बैगन को गुलगुल काटेंगे तेल में डालकर फ्राइ करेंगे बैगन को गुल्डन होने तक हाइफ लेम पर ब कि दोनों तरफ से बैगन गुल्डन हो चुका है या बैगन को निकाल लेंगे एक बर्तन में उसी तेल में हमने चार चोटे-चोटे मेडियम माकारी के आलू को चीन कर धोकर बारिक काटे हैं उसको भी डाल कर गुल्डन होने का अकता लेंगे सुना रहा क्या है झाल गोल्डन हो चुका है आप एक बार्तन में आलू को निकाल लेंगे हाई फिलेम में हाई फिलेम पे हमने आलू को तले हैं सारे आलू को निकाल लेंगे एक कराही में तेल डालेंगे तेज़ पास डालेंगे जीरा लाल मेज दो बार प्याज कटकर डालेंगे प्याज को सुनाहरा होने तक कर लेंगे भूनेंगे इस मसाला त्यार करेंगे एक कोटोरी लेंगे उसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, चाट मसाला, लाल मेज पाउडर, गरम मसाला, नम्मक स्वादंसार, खाड़ा धनिया डालेंगे, पानी डालेंगे, चमच्छे चलाकर इसका पेश्ट ट्यार करेंगे, पियाज हम लोगा सुना रहा हो गया है, हलका, अब हरी मिर्च अधरक लेश्टन का पेश्ट डालेंगी, अच्छी तरह चलाकर भूनेंगे एक दो मिनट, एक दो मिनट हम लोगा भूना चुका है, अब हम मसाला तियार किये थे, मसाला पाड़र का पेश्ट और डालेंगे, टमाटर हमने दो लिये हैं, उनका पेश्ट बनाकर उसको भी डालेंगे, अच्छी तरह चलाकर मसाले को मधे माच पे पांच साथ मिनट भूनेंगे, पांच साथ मिनट हो गया है, मसाला उमलों को भून चुका है, अब देख सकते हैं, अच्छी तरह चला देंगे, मसाले से खुस्पूर बहुत अच्छी आ रही है, हम अच्छी तरहिए न जे आ. एक दो मिनाट और भूनेंगे अब ग्रेवी के अंसार पानी डालेंगे हम दो छोटे ग्लासिस में पानी डाले हैं अच्छी तरह चलाएंगे ग्रेवी को हमने जो आलू भैगन को फ्राई कीए थे आलू भैगन डालेंगे ग्रेवी में ढ़ांच मिनाट सब्जी को पकाएंगे सब्जी त्यारे दुस्तों एंजोई कीजे वीडियो अच्छा लगता दुसायर कमल लाइक कीजें झाल झाल झाल